अस्सलाम वालेकुम साथियों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं सऊदी अरब की तमाम छोटी बड़ी अपडेटेड न्यूज़ आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ और आज मैं Umrah से हवाले कुछ अहम जानकारी आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा ताकि आप सही से समझ सकें। अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं और हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि सऊदी अरब की तमाम छोटी बड़ी अपडेटेड न्यूज़ का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। मिनिस्ट्री ऑफ हज और Umrah के तरफ से ये नोटिस जारी करके बताया गया है कि अभी रमज़ान का महीना चल रहा है और मक्का में बहुत ही ज़्यादा भीड़ देखने को मिल रहा है। जो लोग रमज़ान के दौरान मक्का में Umrah करने के लिए जाना चाहते हैं तो उसे सबसे पहले नुसुक ऐप के जरिए अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा और रजिस्ट्रेशन करने के बाद वह अपना अपॉइंटमेंट बुक करेंगे।
How to obtain an Umrah permit via the Nusuk app. Dear guest of Allah, before coming to perform Umrah, make sure you obtain the permit via Nusuk application. The Nusuk application allows pilgrims to issue the permit in a few simple and easy steps. Start with downloading the application and creating a new account. After logging in on the home page, choose Performing Umrah. Select Main User. At this step, you can add companions if you wish. Choose the date, then review the available times and click Confirm. Then review the instructions and agree to them. The last step is to click on Issue Permit. Now your first step towards performing Umrah is complete, with ease and tranquility. May Allah accept your Umrah.
Registration करने के बाद उसे अपॉइंटमेंट बुक करना होगा जब वह मक्का में जाएंगे Umrah करने के लिए। बिना अपॉइंटमेंट के उसे मक्का शरीफ में यानी अल हरम में उन्हें एंट्री नहीं दिया जाएगा। और मिनिस्ट्री ने यह भी बताया है कि इन दिनों भीड़ भाड़ ज़्यादा हो रहा है तो उसमें वायरस के फैलने का अंदेशा है, जिसकी वजह से जो भी लोग Umrah करने के लिए जाएंगे उसे मास्क लगाना कंपलसरी है। Umrah करने वाले अगर मक्का शरीफ में मस्जिद अल हरम में दाखिल होते हैं तो उसे मास्क लगा करके ही दाखिल होना होगा। हज और Umrah मंत्रालय ने एक ऐसी सर्विस चालू की है जो लोग Umrah या हज के लिए आएंगे मक्का में तो वह काबे शरीफ का तवाफ़ अब गोल्फ कार के जरिए भी कर पाएंगे। आप वीडियो में देख सकते हैं कि मंत्रालय ने गोल्फ कार को काबे की तवाफ़ के लिए चालू कर दी है।
और अगली खबर सऊदी अरब के मक्का से है। मक्का शरीफ में एक मस्जिद के पास रोड के किनारे इफ्तार का खेमा लगा हुआ था, इफ्तार का दस्तरखान लगा हुआ था। मगरिब का वक्त था, एक कार ने दूसरी कार को टक्कर मारा और कार जाकर के रोजेदारों के ऊपर गिरी, जिसमें एक रोजेदार की मौत हो गई और 21 लोग भारी जख्मी हो गए। और अगली खबर सऊदी मरूर के तरफ से है। आप वीडियो में देख सकते हैं कि रमजान का महीना चल रहा है और जैसे ही अफ्तारी का टाइम होता है, यानी कि असर से मगरिब के बीच का जो वक्त होता है, इस वक्त पे लोग बहुत तेज़ी से रास्ते पे गाड़ी चलाते हैं, जिसकी वजह से दूसरे लोगों को परेशानी होती है और इससे ज़्यादा एक्सीडेंट होने का खतरा रहता है। मरूर ने अपडेट जारी किया है कि रमज़ान के महीने में ड्यूरिंग रमज़ान 27% एक्सीडेंट बढ़ चुका है। इसका कारण यह है कि जैसे ही इफ्तारी का वक्त करीब होता है, वैसे ही लोग अपनी गाड़ी का स्पीड बढ़ा देते हैं रास्तों पे, जिसकी वजह से एक्सीडेंट होता है। जैसे असर और मगरिब के बीच का वक्त होता है, तमाम रोड पे पुलिस तफ्तीश शुरू कर देती है और इस दौरान जो लोग पकड़े जाते हैं उस पे पाँच हज़ार रियाल का जुर्माना लगाया जाता है। और अगली खबर यूएई से है। दुबई रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने स्मार्ट अम्ब्रेला सर्विस को लॉन्च किया है। यह सर्विस, यह सेवा फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसका कोई पैसा नहीं देना होगा। और यह स्मार्ट अम्ब्रेला सिलेक्टेड यानी कुछ ही बस स्टैंड या मेट्रो स्टेशन पे अवेलेबल है। जो लोग हमारे वीडियो को देख रहे हैं, अगर आप दुबई से देख रहे हैं और आपको स्मार्ट अम्ब्रेला की ज़रूरत है या फिर आप स्मार्ट अम्ब्रेला लेना चाहते हैं, तो आप अपने नज़दीकी या फिर आप वहाँ पे पता कर सकते हैं कि कौन से बस स्टैंड या मेट्रो स्टेशन पे स्मार्ट अम्ब्रेला अवेलेबल है। आप वहाँ से जाकर के स्मार्ट अम्ब्रेला ले सकते हैं। यह फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसका कोई पैसा नहीं देना होगा, इसका कोई दिरहम नहीं देना होगा।